यूट्राइन पॉलिप यूट्राइन पॉलिप एक ऐसी समस्या है जो साधारंतर आम तर जो महिलाएं आती है उपडी में उन में से सौ में से लगबग आप 20 प्रतिशत औरतों में देखोंगे कि यूट्राइन पॉलिप है कुछ यूट्राइन पॉलिप तो सही में होते हैं मीन्स अगर आप अल्ट्रासाउंड करो तो वह बड़े साइज में होते हैं तो उनको हमें एड्रेस करना पड़ता है बोलने का मतलब उन यूट्राइन पॉलिप को हमें निकालना होता है प्रेग्नेंसी लाने के लिए अगर इन में polyps की तरह तरह के वराइटी होते हैं कुछ polyps ऐसे होते हैं जब हम अल्टरसांड करते हैं तो हमें ऐसी थीकनिंग दिखती है लेकिन वह अक्चुल पॉलिप नहीं होते हैं वह जब पेशेंट फिर से ब्लीड करता है तो वह पॉलिप्स चले जाते हैं और वह पॉलिप्स कभी-कभी फीडिंग फॉलिप्स होते हैं means उन में से ब्लड सप्लाई कभी-कभी ऊपर से आती होती है उस केस में हमें बहुत ही सतर्क रहना परता है जब हम इस्टोस्कोपी करते हैं पेशेंट ब्लीड नहीं करें बहुत जादा पर अगर पॉलिप की साइज बहुत चोटी है तो उसको हम छोड़ सकते हैं दूसरी चीज यह है कि जो यूट्रस की लाइनिंग होती है उसको बेसिकली हम दो-तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं एक पार्ट ऐसा होता है जो उपर की तरफ होता है लेकिन उससे बेबी ठहरने में या अबॉर्शन के लिए ऐसी कोई इसमें रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं होती है तो अगर पॉलिप्स आपके नीचे के तरफ पढ़े हैं तो उसमें कोई डरने की बात नहीं है आप उसे अपने डॉक्टर के संपर्क करके आप उसे वैसे ही छोड़ सकते हैं आपको या जानकारी मैं इसलिए दे रही हूँ क्योंकि कभी भी अगर आपको आई विफ कराना पड़े तो आपको उसके बारे में सारी नौलेज होनी चाहिए जिससे की आपको कभी कोई परिशानी नहीं हो बने रहे हमारे साथ हम रखें आपका ख्यार